ड्रीम बच्चों विश्लेषण। चार्ल्स मेमने, निबंध लेखन के आकाश में चमकता सितारा 10 फरवरी 1775 को पैदा हुआ था। वह एक प्रसिद्ध अंग्रेजी कवि, निबंधकार और पुरातनता की दुनिया प्रमुख है। उनके निबंध अंग्रेजी गद्य काम के बीच बेहतरीन माना जाता है। उनके लेखन में परिलक्षित होने वाले अपने जनजातीय हास्य, मानवता, ज्ञान और गहन करुणा के लिए उनकी सराहना की जाती है। एलिया के निबंध अपने निबंध की पहली मात्रा है कि 1828 में प्रकाशित किया गया था, जबकि उनके निबंध की दूसरी मात्रा, नामित, एलिया के अंतिम निबंध 1833 में प्रकाशित किया गया था। उनके निबंध बुद्धि, प्रतिबिंब, उपाख्यानों और फैंसी का एक अनूठा संयोजन है। उन्होंने 27 दिसंबर 1834 को मृत्यु हो गई। निबंध ड्रीम चिल्ड्रन एक कथा निबंध है जिसमें लेखक चार्ल्स मेमने अपने सपने की कहानी बताती है कि उनके पास था। इस सपने में वह अपने सपनों के बच्चों में आया जो सपने के अंत में कम हो जाते हैं। यह निबंध उन लोगों से वंचित होने के दर्द और अपराध के विषयों को दर्शाता है जिन्हें हम अपने दिल के मूल से प्यार करते थे। इस निबंध में लेखक को पिछले दिनों की मीठी यादों को प्रकट करने के लिए एक सपने की दुनिया में लाया गया है। निबंध निराशा के साथ बढ़ाया जा रहा है। एक व्यक्ति के लिए बचपन और प्रियजनों के लायक और आवश्यकता को स्पष्ट करता है, जिसके बिना जीवन अंधेरे और व्यक्ति के लिए घुटन प्रतीत होता है। प्रतिक्रिया और प्रतिक्रिया निबंध में बच्चों को उनके मन पर कहानी के प्रभाव को प्रतिबिंबित और निबंध नाटकीय बदल जाता है। इसके अलावा उनके कार्यों का प्रमाण था कि जिस कहानी को वर्णित किया गया है, उसके बाद उन पर बड़ा प्रभाव पड़ता है और उनके पिता के विवरण से आगे बढ़ जाता है। विभिन्न बिंदुओं पर निबंध के स्वर में एक बदलाव है। स्वर में बदलाव विनोदी से दुखद तक तब हुआ जब लेखक अपनी दादी और प्यारे भाई की मृत्यु के दृश्य का वर्णन करता है। मेमने निबंध में उदासीन प्रतीत होता है और अपने प्रियजनों के लिए इंतजार किया जाता है। वह अपने प्रिय एलिस की मौत पर उदास है और उससे शादी नहीं करने के लिए दोषी महसूस करता है। निबंध के अंत में निबंध में एक मोड़ आता है जब कहानी में सभी घटनाएं एक सपने बन जाती हैं। यह एक खुले अंत के साथ निबंध को रहस्य जोड़ता है। मेमने निबंध ड्रीम चिल्ड्रन को अपनी दादी श्रीमती फील्ड की कहानी को अपने बच्चों एलिस और जॉन को खोलता है। मेमने की दादी, उनके बच्चों की महान दादी, नोरफोक में महान घर में रहते थे। इस घर में एक सौ गुना घर वे वर्तमान में रह रहे हैं की तुलना में बड़ा था।
मेमने अपने बच्चों को दुखद दृश्य की कहानी बताती है जिसे लकड़ी में अपनी दादी के महान घर में महान हॉल के चिमनी के टुकड़े पर बनाया गया था। हालांकि इस लकड़ी की चिमनी को मालिक द्वारा एक संगमरमर चिमनी द्वारा बदल दिया गया था। श्रीमती डायर, मेमने की दादी, घर का असली मालिक नहीं था। हालांकि उसकी तरह और विनम्र व्यवहार के कारण और उसके महान धार्मिक भक्ति ने सबको उसका सम्मान करने के लिए बदल दिया था। घर के मालिक ने उसे कार्यवाहक के रूप में काम पर रखा और उसे सौंप दिया जब वह खुद दूसरे घर में रहता था। श्रीमती फील्ड महान घर में रहते थे के रूप में अगर यह अपने ही था। बाद में महान घर के कीमती गहने असली मालिक के घर में स्थानांतरित कर दिए गए थे। हालांकि वे आधुनिक घर के अनुरूप नहीं थे। इसके अलावा मेमने अपने बच्चों को अपनी दादी की मृत्यु और अंतिम संस्कार के बारे में बताता है, जिसमें बड़ी संख्या में लोगों ने भाग लिया था, दोनों गरीब और अमीर। यहाँ तक कि कई मील के लोग भी उनके प्रति संवेदना और सम्मान व्यक्त करने के लिए आए थे। श्रीमती फील्ड बहुत विनम्र और पवित्र महिलाओं को जो भजन और दिल से नियम का एक बड़ा हिस्सा जानता था। मेमने फिर अपने बच्चों को अपनी दादी की युवाओं के बारे में बताना शुरू कर देता है। वह एक सुंदर व्यक्तित्व के साथ लंबा, ईमानदार था। वह देश में सबसे अच्छा नर्तकी थी जब तक कि कैंसर ने उस पर हमला नहीं किया और उसे अपने कौशल से वंचित कर दिया। हालांकि यह रोग उसकी अच्छी आत्माओं को नहीं ले सका। इसके अलावा मेमने एलिस और जॉन को बताता है कि कैसे उनकी दादी घर के एक अलग कक्ष में अकेले सोते थे। इसके अलावा उनका मानना था कि उसने आधी रात में दो शिशु भूतों को देखा। हालांकि वह यह भी सुनिश्चित थी कि ये सभ्य प्राणियों थे जो उसे चोट नहीं पहुंचाएंगे। यद्यपि उसकी नौकरानी उसके साथ सोया, मेमने भूतों से काफी भयभीत था क्योंकि वह अपनी दादी के रूप में धार्मिक नहीं था। इसके अलावा मेमने ने अपने बच्चों को अपने पोते के प्रति अपने महान दादी के प्यार और स्नेह के बारे में बताया। मेमने अपने भाई बहन और चचेरे भाई के साथ छुट्टियों में अपनी दादी का दौरा किया, जहां वे विशेष रूप से रोम के सम्राटों के पुराने मूर्तिकारों के आसपास देखे जाने वाले अधिकांश घंटे बिताते हैं। वह उन्हें के रूप में ज्यादा के रूप में मूर्तियों से रहने या फिर वह संगमरमर बारी होगा दिखाई देगा, टकटकी होगा। इसके अलावा वह थक गया हो रही बिना हवेली में चारों ओर घूमने होगा। वह खाली कमरे में चारों ओर घूमते हुए अकेले रहने के लिए उपयोग करेगा, पहना आउट टेपिंग आदि जब तक कि एक अकेला माली उसे पार नहीं कर सके। वह बगीचे के बारे में भी घूमते हैं, वनस्पति और फूलों पर जांच करते हैं।
वह अपनी छुट्टियों को इस तरह खर्च करने में अधिक संतुष्ट थे और इसे बच्चों की सामान्य आदतों और आड़ू और अमृत के मीठे अरोमा पर पसंद करते थे। मेमने अब अपने बच्चों को अपने चाचा जॉन मेमने के बारे में बताता है। मेमने की दादी उसे सभी पोते से प्यार करती थी, हालाँकि जॉन के लिए उसे विशेष स्नेह था। जॉन एक बहादुर, सुंदर और उत्साही आदमी था। उनके पास व्यक्तित्व का एक अनूठा प्रकार था। उदाहरण के लिए, चार्ल्स मेमने जैसे अन्य लोग खुद को कोने में ले जाएँगे, जबकि जॉन घोड़ों पर चढ़ने, गाँव के चारों ओर दौरे करने और शिकारी के साथ विलय करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। जॉन, समय बीतने के साथ, बहादुर होने के नाते, परिवार में और परिवार से बाहर लगभग सभी का सम्मान और प्रशंसा अर्जित की। जॉन चार्ल्स मेमने की तुलना में कुछ साल बड़े थे। जॉन मेमने को ले जाएगा, जो लंगड़ा था, उसकी पीठ पर कई मील के लिए जब वह चलने में असमर्थ था। हालाँकि जॉन बाद के जीवन में लंगड़ा पैर बन गया। मेमने अभी भी डर है कि वह जॉन के असहिष्णु असुविधाओं को सहन करने के लिए पर्याप्त सहानुभूति नहीं रखते थे या यहाँ तक कि अपने युवाओं को याद करने के लिए जब वह जॉन द्वारा समर्थित था। हालाँकि जब जॉन निधन हो गया, मेम ने उसे बहुत याद किया। उसने अपनी नम्रता और उसकी पेटी को याद किया और उसे फिर से जीवित रहने के लिए वांछित किया। वह उसे फिर से जीवित करना चाहता था ताकि वह उसके साथ फिर से लड़ सके। मेम ने उसके बिना असहज महसूस किया क्योंकि गरीब जॉन महसूस किया जब डॉक्टर ने अपने अंग को हटा दिया। इस बिंदु पर बच्चे अपने मृतक चाचा के लिए शोक शुरू करते हैं और मेमने को अपनी मृत मां के बारे में कुछ बताते हुए आगे बढ़ने की मांग करते हैं। फिर उन्होंने उन्हें वर्णन करना शुरू कर दिया कि सात साल की अवधि के लिए वह मेमने ने सुंदर एलिस विंटरटन को असंख्य रूप से दिनांकित किया। जब मेमने अपनी पत्नी के साथ अपने अनुभवों को बताया था, तो वह अचानक पता चलता है कि पुराने एलिस उसके सामने बैठे छोटे एलिस की आँखों के माध्यम से उसके साथ संवाद कर रहा है। जैसा कि मेमने को ताक करने के लिए बनाए रखने के लिए ऐसा प्रतीत होता है कि उसके बच्चे, जॉन और एलिस, उससे गायब हो रहे हैं। अंत में उनमें से दो उजाड़ ढांचे को छोड़ दिया गया है कि वे न तो एलिस के हैं और न ही आप में से हैं, वे बच्चे बिल्कुल नहीं हैं, एलिस के बच्चों बार्ट्रम पिता कहता है। इसलिए वे केवल सपने हैं। अचानक मेमने उठता है और खुद को स्नातक हाथ कुर्सी में पाता है जहां वह अपने पक्ष से वफादार ब्रिजेट के साथ सो गया है।